हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2020 की Malayalam language action thriller film Big Brother का, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम से डब किया गया है। फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया है Siddique Ismail ने। लीड रोल में देखने को मिलेंगे mohanlal और Arbaaz Khan. कहानी की बात करें तो सच्चिदानंदन, जिसका रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे mohanlal, जो अपनी जेल की सजा काटने के बाद अभी जेल से रिहा हो गया है और वो चाहता है कि वो अपने परिवार के साथ एक पीसफुल लाइफ जिए। लेकिन ये सभी चीज़ें इतनी आसान नहीं है, क्योंकि उसके पीछे सच्चिदानंदन का पास्ट जुड़ा हुआ है। उसके अतीत के कुछ लोग उसके सामने आ जाते हैं। तो अब उन सभी से अपने फैमिली वालों को सच्चिदानंदन किस तरह से बचाता है और एक पीसफुल लाइफ किस तरह से जिएगा, वही सब चीज़ें फिल्म की कहानी बनाती है। राइटर डायरेक्टर यानी कि Siddique Ismail, जिस तरह से उन्होंने फिल्म का जो प्लॉट चूज किया हुआ है, उसका नरेशन जिस तरह से किया हुआ है, वो सभी चीज़ें वीक नज़र आ रही थी। उनकी स्क्रिप्ट में काफ़ी ज़्यादा कमियाँ नज़र आ रही थी। उनके कैरेक्टराइजेशन में भी काफ़ी ज़्यादा कमी नज़र आ रही थी। उन्होंने फिल्म में mohanlal के कैरेक्टर को काफ़ी ज़्यादा स्क्रीन प्रेजेंस दिया हुआ है। उसके अलावा बाकी सभी कैरेक्टर को उतना कुछ बेहतर तरीके से डेवलप नहीं किया हुआ था। और फिल्म की कहानी में उन्होंने इतनी सारी चीज़ें डाली हुई है जिसकी वजह से एक टाइम पे हम फिल्म के प्रति बोर होने लगते हैं, फिल्म हमें बोरिंग करने लगती है। और इन सभी अनवांटेड सीन की वजह से फिल्म के कुछ थ्रिलिंग मोमेंट्स है वो भी हमें उतने बेहतरीन तरीके से इम्पेक्ट नहीं दे पाते। उन्होंने फिल्म का फर्स्ट हाफ काफ़ी बेकार तरीके से नरेट किया हुआ था, जहां पे सभी चीज़ें बोरिंग नजर आती है। सेकंड हाफ में कुछ एक्शन सीक्वेंस आपको ज़रूर एंगेजिंग रखते हैं, लेकिन उसके बाद जो ट्विस्ट देखने को मिलता है क्लाइमैक्स में, वो भी उतना कुछ खास नज़र नहीं आ रहा था। फिल्म का स्टोरी और डायरेक्शन तो पुअर था ही, लेकिन सिनेमेटोग्राफी भी उतनी कुछ खास देखने को नहीं मिलती है। साथ ही में जो म्यूजिक सुनने को मिलता है, बैकग्राउंड स्कोर भी ठीक ठाक था, उतना कुछ बेहतर नहीं था जो सीन को और बेटर बना सके। फिल्म का स्क्रीन प्ले भी काफी वीक नजर आ रहा था। एडिटिंग की बात करें तो काफी ज्यादा हद तक फिल्म एडिटिंग की जरूरत थी। काफी सारे ऐसे अनवांटेड सीन थे, उसको आसानी से काट दिया जा सकता था, उसकी जरूरत नहीं थी। फिल्म में कुछ ऐसे कॉमेडी सीक्वेंस भी आपको देखने को मिलेंगे जो कई जगह पे आपको हंसाने में कामयाब रहते हैं, लेकिन कई जगह पे आपको ऐसा महसूस होता है कि इसे ना रखते तो चल जाता। और साथ ही में mohanlal के कैरेक्टर को बड़ा करने के चक्कर में कुछ ऐसे सीन्स डाले हुए जिसकी ज़रा भी ज़रूरत नहीं थी, उसे भी काट दिया जा सकता था, जिसकी वजह से फिल्म थोड़ी छोटी हो जाती, क्रिस्प हो जाती, जिसकी वजह से फिल्म थोड़ी और बेहतर और देखने लायक बन सकती थी। इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात करें तो mohanlal, Arbaaz Khan, बाकी के सभी सपोर्टिंग आर्टिस्ट सभी ने अपना काम अच्छी तरह से निभाया हुआ है। कुछ का काम ठीक था, कुछ का बेहतर था, लेकिन इसमें एक्टर की कमी नहीं निकाल सकते क्योंकि डायरेक्टर ने सभी कैरेक्टर को उतना बेहतर तरीके से हमारे सामने पेश नहीं किया हुआ है। उनकी कैरेक्टराइजेशन में काफ़ी हद तक कमी नज़र आ रही थी, इसी वजह से हम एक्टर के ऊपर पूरा फॉल्ट नहीं निकाल सकते। हाँ, लेकिन फिल्म के एक्शन सीक्वेंस आपको ज़रूर एंगेजिंग रखेंगे। फिल्म में देखने को मिलने वाले मास मसाला फाइट सीन्स आपको ज़रूर पसंद आएंगे, लेकिन पुअर डायरेक्शन और एवरेज स्क्रिप्ट इन सभी फाइट सीक्वेंस पे ज़्यादा भारी पड़ जाती है, जिसकी वजह से फिल्म ज़्यादातर बोरिंग लगती है। कुछ ऐसे फाइट सीन्स थे वो भी आपको इरिटेट करेंगे।
इसके अलावा फिल्म के डायलॉग्स वो भी काफ़ी वीक नज़र आ रहे थे और जो कॉमेडी ट्रैक देखने को मिल रहा था वो भी पूरी तरह से फ्लैट जाता हुआ नज़र आ रहा था। सभी कॉमेडियन ने मिलकर जितनी मेहनत की हुई है वो सभी पानी में जा रही थी। तो मैं 2020 की Malayalam language action thriller film Big Brother को 4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूँ। कुल मिला के इसे एक बोरिंग एक्शन थ्रिलर फिल्म कह सकते हैं। अगर आप mohanlal के फैंस भी हो फिर भी ये फिल्म आपको उतनी एंजॉयमेंट नहीं दे पाएगी। आप इस फिल्म को आसानी से इग्नोर कर सकते हो। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप गलती से ये फिल्म देख भी लेते हो तो हमें comment करके बताइए कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.